जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बादाम के फलारी लड्डू, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और साथ ही पौष्टिक भी है। तो लड्डू बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये आधा किलो बादाम गिरी। इन्हें हम चार पाँच घंटे के लिए नॉर्मल पानी में भिगो देंगे। मैंने ये पानी गर्म नहीं किया है, नॉर्मल पानी में इन्हें भिगोया है। और अब हम इन्हें भीगने के लिए छोड़ देते हैं। आप चाहो तो इन्हें गर्म पानी में भी भिगो सकते हो। लड्डू बनाने के लिए मैंने ली है हरी इलायची करीबन बीस और ये लिए हैं मैंने एक कप काजू और ये ली है चौथा कप किशमिश और और ये लिया है घी करीबन है 400 ग्राम। और हम लेंगे इसमें बूरा। बूरा मैंने लिया है साढ़े तीन सौ ग्राम। और हम लेंगे सूखा नारियल, ये है करीब सौ ग्राम। तो अब हम करते हैं लड्डू बनाना स्टार्ट। अब हमारे बादाम भीग के रेडी हो गए हैं, इन्हें भिगोए चार पाँच घंटे हो गए हैं। इन्हें हम अब छीलेंगे। ये मैंने आगे से इनका थोड़ा सा छिलका हटाया है मुँह पे से और पीछे से प्रेस किया है, तो ये बहुत ही आसानी से बादाम छिल रहे हैं। बादाम बहुत जल्दी और आसानी से छिलें, इसके लिए मैंने छीलने से पहले पानी को गर्म कर लिया है अच्छे से। हमें पानी को उबालना नहीं है, सिर्फ अच्छे से गर्म करना है और 10 मिनट के लिए ढक के रख देना है बादामों को। 10 मिनट बाद हम छीलेंगे तो ये बहुत ही आसानी से कुछ ही मिनटों में हमारे सारे बादाम छिल जाएँगे। आप देख पा रहे होंगे कि कितनी जल्दी हमारे बादाम छिल रहे हैं। मैं सिर्फ आगे से इनका थोड़ा सा छिलका हटा रही हूँ और पीछे से प्रेस कर रही हूँ। बहुत ही कम समय में और साथ ही बहुत कम मेहनत में कुछ ही मिनटों में हमारे सारे बादाम छिल जाएँगे। तो आप भी जब भी बादाम छीलें तो इस तरह से छीलें। और अब हमारे बादाम छिलकर सब तैयार हो गए हैं। अब इसको मैंने साफ़ पानी में धो लिया है। अब हम इसका पेस्ट बनाएँगे। इसको हम जार में डालेंगे और इन बादाम का पेस्ट बना लेंगे। अब ये देखिए, ये पेस्ट बनकर रेडी हो गया। ये मैंने फाइन पेस्ट बनाया है।
इस तरह से आप भी इसका पेस्ट बना लें गाढ़ा गाढ़ा। और अब हमने ली है एक भारी तले की कढ़ाई, जिसमें सबसे पहले हम डालेंगे घी। घी मैंने अभी दो तीन चम्मच डाला है, ताकि जो हम पेस्ट डालेंगे बादाम का, वो पैंदे में ना चिपके। अब हम पहले घी को मेल्ट होने देंगे, फिर ये बादाम का पेस्ट डालेंगे। अब ये घी मेल्ट हो गया है, अब हम इसमें बादाम का पेस्ट डालेंगे। फ्लेम को हमने लो रखा है। इस तरह से हम पेस्ट डाल के इसको पैंदे से हिलाएँगे। पैंदे से कंटिन्यूसली हम इसको चलाएँगे ताकि ये पैंदे में लगे ना। इस तरह से हम इसको हिलाते हुए चलाएँगे। और अब जो घी हमारा बचा हुआ है, वो भी हम पूरा इसमें डाल देंगे। यदि हम पहले घी डाल देंगे तो सेकने में हमें दिक्कत नहीं आएगी। ये बहुत ही आसानी से सिक जाएगा। अब हम इसको कंटिन्यूसली चलाएँगे। पैंदे से चलाते हुए इसकी सिकाई करेंगे। इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे और फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे। सेकने में आप बिल्कुल भी जल्दीबाजी ना करें। मीडियम फ्लेम पे ही इसकी सिकाई बहुत अच्छी होती है और आप इसको कंटिन्यूसली पैंदे से चलाते रहें ताकि ये पैंदे में लगे ना। अब देख सकते हो आप इसको, इसका पानी करीब करीब सूख चुका है और ये टाइट हो चुका है। जैसे पानी सूखता है तो ये पेस्ट इस तरह से टाइट हो जाता है। इस समय आपको थोड़ी हिलाने में दिक्कत आ सकती है, लेकिन कुछ ही देर में ये लूज़ होना स्टार्ट हो जाएगा तो एकदम स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। जैसे जैसे इसकी सिकाई होती जाएगी, ये स्मूथ होता जाएगा और घी छोड़ता जाएगा। अब आप देख पा रहे होंगे, ये धीरे धीरे थोड़ा स्मूथ होना स्टार्ट हो गया है। आप पैंदे में से इसको कंटिन्यूसली चलाते रहें ताकि ये लगे ना। और फ्लेम का ध्यान रखें, फ्लेम आप मीडियम ही रखें, हाई ना करें। अब धीरे धीरे इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है और ये थोड़ा स्मूथ भी होने लग गया है। आप इसको कंटिन्यूसली चलाते रहें। अब आप देख रहे होंगे कि एकदम स्मूथ हो गया है। अब हिलाने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही आसानी से आप इसे हिला सकते हो। बहुत स्मूथ हो गया है। इसने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है।
अब इसको कंटिन्यूसली चलाने की ज़रूरत नहीं है, हम एक मिनट के लिए इसको छोड़ भी सकते हैं, लेकिन आप ध्यान रखें कि ये पैंदे में लगे ना। अब देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और इसकी सिकाई हो रही है बहुत ही आसानी से, बहुत ही स्मूथ हो गया है और काफ़ी घी छोड़ दिया है। इस तरह से हम इसको चलाते हुए इसकी सिकाई करेंगे। फ्लेम हमको मीडियम ही रखना है, हाई नहीं करना है। अब बादाम की सिकाई की खुशबू भी आना स्टार्ट हो गई है। अब ये पाँच सात मिनट में सिक के रेडी हो जाएगा। अब आप देखिए ये हम जो पेस्ट हमने डाला था वो गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। बहुत ही अच्छा कलर आया है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब यहाँ पे हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और फ्लेम ऑफ करने के बाद भी हम इसको एक दो मिनट के लिए कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे, क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म है इसलिए ये पैन में लगे ना। इसको चलाते रहेंगे और इसको पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। ये पाँच मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया। अब जो नारियल हमने लिया था उसको कस के हम इसमें डाल देंगे। काजू के मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं और काजू भी डाल देंगे और ये किशमिश डाल देंगे और इलायची को मैंने पाउडर बना लिया है, बारीक कूट लिया है, इलायची डाल देंगे और बूरे को हम छान के डालेंगे ताकि इसमें किसी तरह की कोई गुठलियाँ ना रहे। आप मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम बूरा डाला है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग जो भी आपको पसंद हो आप डाल सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला के और 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे, क्योंकि ये काफ़ी गर्म है और इतने गर्म के लड्डू बनाने में काफ़ी दिक्कत आती है। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तभी हम इसके लड्डू बनाएंगे। ठंडे में भी कोई दिक्कत नहीं होती है, इसके लड्डू बड़े आसानी से बन जाते हैं। जब ये हल्का गर्म रहेगा तब हम इसके लड्डू बनाएंगे। और ये मिश्रण हमारा अब करीब करीब सारा मिक्स हो चुका है अच्छे से। अब हम इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि लड्डू बनाते समय हमें गर्म ना लगे। अब ये 10 मिनट हो गए हैं इसको छोड़े और ये अब हम लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे इसके।
ये मैंने मुट्ठी जितने इनके लड्डू बनाए हैं और बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से इसके लड्डू बन जाएँगे। आप इस मिश्रण को लड्डू बनाते समय बीच में एक दो बार चला दें ताकि जो नीचे घी जमा हो जाता है तो फिर वो नीचे मिश्रण के लड्डू बनाने में दिक्कत आती है। तो हम यदि एक दो बार इसको मिक्स कर लेंगे तो लड्डू बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी और बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाएँगे। आप देख पा रहे होंगे कितने आसानी से लड्डू बन रहे हैं और ये अब हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। आप ये लड्डू ज़रूर से एक बार बना के ट्राई करें और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएँ कि आपको कैसे लगे। और मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। जय श्री कृष्णा।